उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का डंका राज्य की अत्याचार के शिकार लोगों में बाबा के बुलडोजर का क्रेज है। पंजाबी सिंगर sidhu moosewala के पिता ने UP के CM योगी आदित्यनाथ की जमकर तारीफ की है। उनका कहना है कि अगर योगी पंजाब के CM होते तो उनके बेटे की हत्या नहीं होती। Moosewala की हत्या को 10 महीने बीत गए हैं, पर उन्हें अब तक न्याय नहीं मिला है। योगी सरकार की कानून व्यवस्था की दूसरे राज्य में भी डंका बज रही है।
आपकी फिटनेस का राज क्या है?
एशवेल रस ये एक ही बॉटल में है। Stress, weakness, acidity, obesity, hair fall, skin की हर परेशानियों का एक ही हल, Ashwell life, diabetes free life.
Moosewala के पिता बलकौर सिंह ने UP के CM योगी आदित्यनाथ की तारीफ की है। उन्होंने कहा है कि पंजाब में तो गैंगस्टर के दिन चल रहे हैं, UP में गैंगस्टर साफ कर दिए जाते हैं। अगर योगी पंजाब में होते तो उनके बेटे की हत्या नहीं हुई होती। UP में गैंगस्टर जमीन दोस्त कर दिए जाते हैं। आज UP में पंजाब से ज़्यादा विकास हो रहा है। बलकौर ने ये भी कहा है कि आप अगले लोकसभा चुनाव में योगी आदित्यनाथ को वोट देने के लिए मजबूर हो जाओगे। UP में एक बड़ा मुद्दा सुरक्षा और कानून व्यवस्था का है। योगी सरकार के बुलडोजर मॉडल की तारीफ खूब हुई है। UP चुनाव में बुलडोजर बाबा के रूप में विख्यात हुए CM योगी आदित्यनाथ को UP की जनता का समर्थन मिला है और सरकार बनी है। मार्च 2017 में सत्ता संभालने के बाद योगी सरकार ने कानून व्यवस्था की स्थिति में सुधार के लिए कड़े एक्शन का फरमान जारी किया है। UP पुलिस ने इन छह सालों में दस हज़ार आठ सौ चौदह एनकाउंटर किए हैं। इसमें एक सौ चौरासी अपराधियों को मार गिराया है। चाहे कानपुर में पुलिसकर्मियों की हत्या करने वाला बिकरू का विकास दुबे गैंग हो या फिर प्रयागराज में उमेश पाल की हत्या करने वाला अतीक अहमद गैंग हो, योगी सरकार अपराधियों और माफियाओं के प्रति सख्त रवैया अपनाए हुए हैं। मुख्तार अंसारी और उसके गिरोह के खिलाफ भी पिछले छह सालों से एक्शन जारी है। इतना ही नहीं, भ्रष्टाचार में लिप्त आजम खान जैसे नेताओं के खिलाफ भी एक्शन लगातार जारी है।
प्रयागराज के उमेश पाल हत्याकांड में दो आरोपियों को पिछले दो सप्ताह में पुलिस एनकाउंटर में मार दिए गए हैं। इन मामलों के बाद से UP में पुलिस एनकाउंटरों का मुद्दा एक बार फिर गरमाया हुआ है। उमेश पाल मर्डर केस में पांच मुख्य आरोपी अभी भी फरार हैं। पुलिस उनकी तलाश कर रही है। उन पर इनाम दोगुना कर पाँच लाख रुपए कर दिया गया है। विपक्षी नेताओं ने योगी सरकार की एनकाउंटर और बुलडोजर पॉलिसी के खिलाफ सवाल उठाया है। सपा के राष्ट्रीय महासचिव रामगोपाल यादव और कुछ अन्य विपक्षी नेताओं ने हालिया एनकाउंटर मौत पर सवाल कर दिए हैं। उनका कहना है कि असली दोषियों को पकड़ने में नाकाम पुलिस ऊपरी दबाव में जिसे पकड़ रही है उसे मार रही है। इसके साथ ही बुलडोजर भी जबरन चलाई दिए जा रहे हैं। हालांकि एनकाउंटर के मसले पर ADG law order Prashant Kumar का कहना है कि ऐसा नहीं है कि राज्य में एनकाउंटर की पॉलिसी है। सरकार क्राइम पॉलिसी के तहत जीरो टॉलरेंस को लेकर सख्त है। इसके अलावा एनकाउंटर के किसी भी मामले में हमें सुप्रीम कोर्ट, मानवाधिकार आयोग हो या ऐसे अन्य निकायों ने प्रतिकूल टिप्पणी नहीं की है। उमेश पाल केस पर उन्होंने कहा है कि एसटीएफ काम कर रही है और अपराधी जल्द से जल्द गिरफ्त में होंगे।